नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका Mangra news पर। आज की ताजा मौसम समाचारों के अपडेट में बात करेंगे संपूर्ण भारतवर्ष के अगले 24 से 48 घंटों के Mausam vibhag के समाचारों की कि देश के किन किन राज्यों में आज बदलने वाला है मौसम का मिजाज, तो देश के किन किन राज्यों में आज बारिश की संभावना, तो देश के किन किन राज्यों में अब और गिरेगा पारा, पूरी जानकारी देंगे आपको आगे इस अपडेट में। बात करते हैं आज के पहले अपडेट की, तो यूपी बिहार समेत देश के इन 18 राज्यों में बदलने वाला है मौसम का मिजाज। आंधी तूफान के साथ झमाझम बारिश के हैं आसार। देश के कुछ इलाकों में तो गर्मी तो कुछ इलाकों में मौसम शुष्क। इस बीच भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने जो अनुमान लगाया है, पूर्वानुमान लगाया है, उसके मुताबिक बिहार, यूपी, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र जैसे राज्यों में 18 तारीख तक बारिश के आसार है। इस दौरान कई जगहों पर आंधी तूफान आने की भी संभावना है। यहाँ पर जो हवा की गति जो है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे रह सकती है, 30 से 40 के बीच रह सकती है। वहीं Mausam vibhag ने कल देर शाम यहाँ पर अपडेट जारी किया था। इसके मुताबिक तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, कर्नाटक, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड में 18 तारीख तक आंधी तूफान के साथ बारिश की बात कही है। तो वही जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और यूपी, राजस्थान में भी 18 तारीख तक बारिश की संभावना है। यानी आज, कल और परसों 3 दिन लगातार तेज बारिश होने की संभावना है। वहीं महाराष्ट्र में तो आज कई इलाकों में अगले 3 दिन तक बेमौसम बारिश हो सकती है। इसे एक राज्य के किसानों के माथे पर चिंता की लकीर जो है वो कस गई है। वही किसान पहले से ही बेमौसम बारिश की मार झेल रहे हैं। वही Mausam vibhag ने मध्य महाराष्ट्र के अंदर बेमौसम बारिश के साथ साथ यहाँ पर 16 मार्च को ओलावृष्टि की चेतावनी यहाँ पर दी है। वही जलगांव, धुले, नासिक और आसपास के इलाकों में जो ओलावृष्टि की चेतावनी दी गई है। इसके अलावा मराठवाड़ा, विदर्भ में भी ओलावृष्टि हो सकती है। वही यहाँ बेमौसम बारिश के कारण राज्य के अंदर तापमान में गिरावट आ सकती है। वही Mausam vibhag के पूर्वानुमान के मुताबिक अधिकतम तापमान और न्यूनतम तापमान में 2 डिग्री गिरावट आ सकती है। वही Mausam vibhag ने कोंकण के कुछ इलाकों में हल्की बारिश होने का पूर्वानुमान लगाया है। वह अगले 2 दिनों तक पालघर जिले में भी अलग अलग स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश की संभावना जताई गई है। वहीं Mausam vibhag ने पालघर जिले में छिटपुट स्थानों पर तेज बारिश की संभावना यहाँ पर जताई है। वहीं Mausam vibhag ने कहा है कि इस साल सामान्य से अधिक जो है गर्मी पड़ने और मार्च के आखिरी हफ्ते तक सिंधु गंगा मैदानी एवं पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में सामान्य से 3-4 डिग्री अधिकतम तापमान दर्ज की जाने की संभावना है। वहीं Mausam vibhag ने यहाँ पर कल जो है उत्तर एक उच्च स्तरीय यहाँ पर बैठक में जानकारी यहाँ पर दी है। वहीं कैबिनेट सचिव राजीव गाबा की अध्यक्षता में हुई समीक्षा बैठक में Mausam vibhag ने बताया है कि पूर्वी और मध्य भारत के और पूर्वोत्तर भारत के अधिकतर हिस्सों में और पश्चिमोत्तर भारत के कुछ हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रह सकता है। वहीं Mausam vibhag ने गर्मियों को जो गर्मी है उसके असर को कम करने को लेकर उठाए जाने वाले कदमों की समीक्षा की भी बैठक जो है ये बुलाई थी।
बात अब करते हैं राज्य भर Mausam vibhag के समाचारों की। सबसे पहले बात कर लेते हैं बिहार के मौसम अपडेट की। तो बिहार का मौसम कैसा रहेगा, तो बता दें आपको कि बिहार में येलो अलर्ट हुआ है जारी, अगले 2 दिन बारिश के हैं आसार। बिहार में होली के बाद मौसम का मिजाज में लगातार बदलाव बना हुआ है। राजधानी पटना समेत प्रदेश के कई जिलों में ठंडी हवाओं का प्रवाह होने से फिलहाल गर्मी से राहत मिली हुई है। वहीं Mausam vibhag केंद्र पटना के अनुसार फिलहाल प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ और वायुमंडलीय जो पश्चिमी विक्षोभ जो है वायुमंडलीय मध्य स्थित है। वही एक ट्रप लाइन जो है झारखंड छत्तीसगढ़ होते हुए तेलंगाना पर बनी हुई है। इसके प्रभाव से बिहार के कई भागों में बारिश होने के आसार है। वह इस दौरान मेघगर्जन के साथ बारिश की संभावना जताई गई है। पटना Mausam vibhag केंद्र के अनुसार आज बिहार के उत्तरी पूर्वी और मध्य पूर्वी दक्षिणी पूर्वी हिस्सों में एक दो स्थानों पर हल्की मध्यम बारिश तो कुछ स्थानों पर तेज बारिश होने की संभावना जताई गई है। ये हल्की मध्यम कई इलाकों में तेज बारिश को लेकर भी अलर्ट जो है वो बिहार के इन इलाकों में जताए गए हैं। बात अब करते हैं राजस्थान राज्य के मौसम अपडेट की। तो आपकी राजस्थान में मौसम कैसा रहने वाला है आने वाले 24 घंटों के दौरान। तो राजस्थान के मौसम को लेकर अपडेट यही है कि राजस्थान में बदलेगा मौसम का मिजाज, कई जिलों में बारिश की है संभावना। राजस्थान में आंधी तूफान के साथ फिर मौसम बदलने की बात कही गई है। बाड़मेर, जयपुर और कोटा और धौलपुर में लगातार मौसम बदलाव देखने को मिल रहा है। दरअसल बात यूँ है कि प्रदेश में मार्च महीने ही गर्मी ने अपने तेवर दिखाना शुरू कर दिया है। बाड़मेर में 37.5 डिग्री के आसपास पारा रिकॉर्ड किया गया है। वहीं सवाई माधोपुर का अधिकतम तापमान 36.5 डिग्री के आसपास रिकॉर्ड किया गया है। वहीं इसके साथ ही प्रदेश में किसी भी जिले में 34 डिग्री से कम तापमान दर्ज नहीं किया गया है अधिकतम। वहीं 12 जिले में न्यूनतम तापमान 14.5 डिग्री और जयपुर का न्यूनतम तापमान 34.5 डिग्री से ज्यादा दर्ज किया गया है। वहीं आज और कल फिर से यहाँ पर एक बार फिर पश्चिमी विक्षोभ आएगा, जिसकी वजह से राजस्थान में मौसम की बात यहाँ पर बदलाव की बात कही गई है। वहीं प्रदेश के अन्य जिलों की बात की जाए तो अजमेर में अधिकतम तापमान 36 डिग्री के आसपास रिकॉर्ड किया गया। यानी तापमान जो है लगातार बढ़ रहा है। प्रदेश के अंदर तापमान में वृद्धि हो रही है, लेकिन बारिश को लेकर भी संभावना जताई गई है। यानी कुछ इलाकों में बारिश जो है वो होने की बात यहाँ पर कही गई है। वहीं प्रदेश के पूर्वी हिस्सों में कुछ इलाकों में परसों यहाँ पर बारिश भी हुई थी और आज भी यहाँ पर जालोर, सिरोही और पाली, राजसमंद के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है। हल्की बारिश ही होगी। Mausam vibhag केंद्र जयपुर ने प्रदेश के कुछ जिलों के लिए 3 दिनों तक यहाँ पर बारिश की बात कही है और ओलावृष्टि होने की भी चेतावनी दी है। वही मौसम विशेषज्ञों के अनुसार इस मौसम का जो सिस्टम जो है, अभी जो बादल वगैरह छाए हुए हैं, वो ये जो है प्रदेश में 19 तारीख तक छाए रहेंगे।
वही प्रदेश में यहाँ पर ये अपडेट जो दिया गया उसके मुताबिक आने वाले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के कई इलाकों में बारिश की संभावना है। वही इसमें यहाँ पर कल जो है बारिश होने की संभावना जिनमें जताई गई है उनमें गंगानगर, हनुमानगढ़ और आज भी यहाँ पर बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, नागौर और जालोर, सिरोही, पाली, राजसमंद और टोंक, प्रतापगढ़ और डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ में गरज चमक के साथ आज बारिश होने की संभावना है। यहाँ पर ओलावृष्टि की चेतावनी भी जारी की गई है, यानी कुछ एक इलाकों में ओलावृष्टि भी हो सकती है। यानी मौसम का जो मतलब असर जो है वो मिला जुला रहने के आसार है। वहीं राजस्थान के बाद आपको सीधे ले चलते हैं एमपी यानी मध्य प्रदेश। तो आखिर एमपी का मौसम आने वाले 24 घंटों में किस तरह का रहने वाला है, किस तरह का एमपी में मौसम होगा। तो एमपी के मौसम को लेकर बात यूं है कि एमपी में लगातार तेज बारिश हो रही है। कुछ इलाकों में हल्की तो कुछ इलाकों में तेज बारिश हो रही है। दरअसल बात यूं है कि मध्य प्रदेश में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बदल गया है। वह राजधानी भोपाल के साथ ही सीमावर्ती सीहोर जिले में, जो सीहोर जिला है, यहाँ पर कल शाम तेज बारिश हुई। इसके चलते रायसेन में बूंदाबांदी की सूचना है। वह राजस्थान में बने पश्चिमी विक्षोभ के आगे बढ़कर वर्तमान में भी पूर्वी मध्य प्रदेश में पहुंच गया। एक प्रेरित चक्रवात अभी भी राजस्थान पर बना हुआ है। वही हवा का रुख भी यहाँ पर दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी बना हुआ है। वह अरब सागर से हवा के साथ नमी आने के कारण एमपी के कई जिलों में भी बादल बने हुए हैं। वही Mausam vibhag के मुताबिक उज्जैन, इंदौर और नर्मदापुरम संभाग के जिलों में कई कई गरज चमक के साथ बूंदाबांदी होने के आसार। इधर कल एक नया पश्चिमी विक्षोभ जो है वो प्रभावित उत्तर भारत को करने लगेगा। इन मौसम प्रणालियों के असर से पूरे मध्य प्रदेश में गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला शुरू होने की संभावना जताई गई है। यानी कुल मिलाकर बारिश का जो सिलसिला है वो एमपी के अंदर जारी रहने के आसार है। वही बात करें राजधानी दिल्ली और आसपास के इलाकों की, तो दिल्ली में लगातार मौसम बदलाव देखने को मिल रहा है। दिल्ली एनसीआर और उत्तर भारत के कई इलाकों में भी तापमान में गिरावट आएगी, क्योंकि बारिश वगैरह होने के आसार जताए गए हैं। अगले 3-4 दिन तक इसी तरह की स्थिति, मौसमी स्थिति रहने के आसार जताए गए हैं। कुल मिलाकर इसी तरह की स्थिति अगर रहती है तो यहाँ पर।